एम एम बी ग्रूप डूंगरपुर का कंबल वितरन अभ्यान चारी ठर्ण से कपकपाते लोगों को दे रहा है संबल एम एम बी ग्रूप डूंगरपुर की ओर से खौमी एक्ता के प्रतीक हजरत किबला मस्तान शाह बाबा की याद में कंबल वितरन अभ्यान के चौथे दिन रात्री को दस बजे ग्रूप की ओर से नया डेरा, जिला स्पताल, नया बस स्टैंड, पुराना बस स्टैंड, सायद बाबा की दरगाह वा आसपास के इलाकों में घूम कर ठंड से कंपकपाते लोगों को कंबल वितरित कर उनको राहत पहुँचाने का प्रयास किया है ग्रूप सदर नूर मुहम्मद मकरानी ने बताया कि प्रदेश में अभी भी शी तहर का प्रकोब जारी है और ग्रूप भी अपने खिद्मत की कामों को अंजाम देने के लिए तयार है ग्रूप सदर मकरानी के साथ आसिफ मुलतानी, असलम मुलतानी, एमरान मकरानी, उदेपुर, इर्फान मकरानी, उदेपुर, असलम शेर खान, बिलाल मकरानी, संदीप सेठिया, हाजी अखतर हुसैन, संजे शर्मा हमेशा तयार रहते हैं हमारे शहर डोंगरपुर में कोई भी व्यक्ति ठंड की वज़ा से तकलीप में नहीं पाएं प्रदेश में जब तक भीशन शीत लहर जारी रहेगी ग्रुप की ओर से कंबल वितरन अभियान जारी रहेगा क्योंकि जरूरत मंदों की मदद करना ही MMB ग्रुप का उद्देश ह मस्तान बाबा भी यही सीख देते थे कि जब तक हो सके जरूरत मंदों की मदद करो उन्हीं की दी हुई सीख से ग्रुप सन 2007 से खिद्मत के कामों का अंजाम दे रहा है ग्रुप की ओर से राशन वितरन रकजान शिविर परियावरण की सुरक्षा के लिए विरिक्षार उपर कपड़ी की धैलियां का निशुलक वितरन सडक सुरक्षा बच्चों को शाक्षिक सामगरी ए उपलग्ध कराता है ये सभी काम ग्रुप भामा शाह की सहयोगसी करता है और ग्रुप की कारियों को देखती हुए समय समय पर भामा शाह खुद आकर ग्रुप को संबल प्रदान करते हैं साबला डुंगरपुर से समवादाता जगदीश तेली की ये रिपोर मंबी क्रुप डुंगरपुर की ओर से आज कंबल वीतरन के पांचमें दिन नया डेरा में लोगों को चिन्नित करकर वहाँ पे जरुरत मंदों को कंबल परदान करके राहत परदान की गई मंबी क्रुप मस्तन बाबा की याद में लगातार इस एबयान को जारी रख रहा है और रोड पे सोईवे लोगों को और कहीं मॉलों में चिन्नित करके उन लोगों को भी कंबल परदान करके सर्दी सराहत दे रहा है मस्तान बाबा की दुआओं से हमारे अभियान लगतार पंदरा दिन तक चलेगा और मैं मेरे पामासाओं का शुक्रिया आदा करता हूं कि उनके सेयोग से हम इस नेक काम को अंजाम दे रहे हैं हमेशा ये रासन भी बाढ़ते रहते हैं अभी तकरीबन पाथ-शे दिन से लगतार इसी काम को कर रहे हैं हर रात पाथ-शे दिन से हर रात में कोई न कोई महले को जूश करते हैं फिर वहां जाकर करके कंबल बाढ़ते हैं तो इनके हक में आप दुआ कीजिएगा कि यह हमेशा ऐसी ही काम करते रहे हैं ताके जरुवत मंगों की जरुवत पूरी होती रहे और परिशानी हो आप लोग को